अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back to my channel zeenatskitchen। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ chicken chilli बहुत ही इजी स्टेप के साथ। तो वीडियो को देखिएगा लास्ट तक, पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Chicken chilli बनाने के लिए सबसे पहले marination का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे boneless chicken ले लिया था, थोड़े थोड़े बोन वाले भी थे, मैक्सिमम जो था ना वो boneless chicken था। तो यहाँ पे सबसे पहले डाल देंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। टेस्ट के हिसाब से आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। Chicken chilli बनाने के लिए सब marination का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, इसीलिए आप एटलीस्ट दो से तीन घंटे के लिए मैरिनेट करके रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया था विनेगर, ब्लैक विनेगर था, यहाँ पे विनेगर डाल दिया। विनेगर से जो chicken के पीसेस होते हैं ना वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं और marination में रखने से और ही ज़्यादा हो जाते हैं। एक अंडा यहाँ पे हम लोग तोड़ के डाल देंगे। अंडा से chicken बहुत सॉफ्ट और टेस्टी होता है और जो आप फ्राई करते हैं ना तो बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होता है आपके जो chicken के पीसेस हैं वो। तो इतने सारे डालने के बाद पहले इसे हम लोग मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे इसे मैंने मिक्स कर लिया है। अच्छे से मिक्स करना इस तरीके से कि पूरे में अच्छे से अंडा मिल जाए। उसके बाद इसमें हम लोग corn flour ऐड करेंगे आगे। तो आपके पास अगर होममेड है तो आप वो ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे पैकेट वाला था मैंने वो डाल दिया है। और अंदाज़ पे आप डाल दीजिए, ऐसे मैंने अंदाज़ पे पैकेट से डाला था, आप दो स्पून डालेंगे या chicken के क्वांटिटी पे डिपेंड करता है। तो मैंने इतना डाला कि वो अच्छे से स्टिकी हो जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे वो ऐड करने के बाद इसे हमें मिला लेना है और एटलीस्ट दो घंटे के लिए आप marination में डालें। कम टाइम है तो भी आप एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं, बट ज़्यादा से ज़्यादा आप, आप दो तीन घंटे रखिएगा तो ज़्यादा बेटर होता है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया था lemon juice और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। हाथों से आप इसे मिक्स कर लें और ढक के रख दें। आपके पास जितना टाइम है उसी हिसाब से आप इसे डाल दें, क्योंकि अगर कम टाइम भी है तो भी ये अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा, क्योंकि इसमें हमने अंडा डाल दिया है, lemon juice डाल दिया तो chicken है बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा। तो ये मिक्स हो चुका है, एक साइड रख देंगे। और यहाँ पर वेजेस को कट कर लिया है, जिसमें capsicum है, ग्रीन चिली है और प्याज है, अदरक और लहसुन को फाइन चॉप किया है। अब यहाँ पे हम लोग ऐड कर देंगे पानी। एक बाउल में पानी ले लेना है आपको, थोड़ा सा एक कप के अंदाज़ पे ले लीजिएगा पानी। और उसके बाद इसमें जितने भी सॉस है ना वो हम इसमें ऐड कर देंगे। आप इसमें green chilli, red chilli sauce और tomato sauce, soya sauce ये सारे डाल सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने डाल दिया था यहाँ पर soya sauce, और soya sauce इसमें ऐड करने के बाद फिर हम डाल देंगे इसमें red chilli sauce और tomato sauce, फिर green chilli sauce. तो आपके पास जो भी है ना टोमेटो चिल्ली सॉस।
वो आप ऐड कर दें इस तरीके से पानी में और उसे अच्छे से स्पून से मिक्स कर लें। तो यहाँ ये सारे ऐड करने के बाद सॉस हम लोग इसमें ऐड करेंगे cornflour. Cornflour two spoon आप डाल देंगे और उसे मिक्स करेंगे। तो उससे जो एक स्टिकी सा जो फ्लेवर आता है ना chicken chilli में बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे ये डाल के आपको मिक्स करके स्पून से और 10 से 15 मिनट के लिए एक साइड रखना है। कॉर्नफ्लोर जो है ना वो थोड़ा सा स्टिकी टेक्सचर लाता है और जिससे chicken chilli आपके बहुत ही अच्छे बनते हैं। अगर आप ड्राई भी बना रहे हैं ना तो उसमें एक स्टिकी सा टेक्सचर आता है जो बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लावर डाल दिया है। स्पून की हेल्प से आप इसे मिक्स करके एक साइड रख दें। दूसरे साइड marination किए हुए दो घंटे हो गए थे तो मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया था chicken को फ्राई करने के लिए। marination में जब आप रखें और chicken को फ्राई करने का टाइम है तो उससे आधे घंटे बिफोर आप बाहर निकाल दें। तो मैंने आधे घंटे पहले निकाल दिया था chicken को, तेल गर्म हो चुका है तो सारे पीसेस को हम लोग इसमें डाल देंगे फ्राई होने के लिए। फ्राई आपको chicken को बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे रख के करना है, हाई फ्लेम पे नहीं रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे रखना है सारे chicken को और उसे पकने देना है, ठीक है। उसके बाद हम लोग फ्लेम को मीडियम से थोड़ा सा हाई करेंगे और फिर मीडियम करके chicken को हम लोग दोनों तरफ से अच्छे से पका लेंगे, इनफैक्ट कि फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा आपको डीप फ्राई नहीं करना है, मैंने बहुत ज़्यादा oil भी नहीं रखा है इसमें, थोड़ा सा ही oil रखा है। और उसके बाद जब chicken आपके फ्राई हो जाए, सारे chicken को आपको एक साइड निकाल लेना है। दो बैचेज़ में मैंने chicken को फ्राई कर लिया था और फ्राई करके एक प्लेट में निकाल लिया था। एक कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा oil डाला था बाकी के जो gravy का प्रोसेस है उसे करने के लिए। तो थोड़े से oil में हम लोग ऐड कर देंगे कटे हुए अदरक लहसुन। उसे डालने के बाद आपको सौटे कर लेना है। और फिर जो प्याज है ना तो एक साइड chicken पक रहा था, मैंने दूसरे कढ़ाई में डाल दिया था। और यहीं पे बस ऐड कर देंगे हम लोग अदरक लहसुन। और जो प्याज है ना इस तरीके से क्यूब शेप में कट किया हुआ है, बस उसे सौटे कर लेना है। दो तीन राउंड चलाने के बाद उसमें डाल देंगे कट किए हुए ग्रीन चिली, उसके बाद क्यूब शेप में कट किए हुए capsicum और टमाटर। इसे बिल्कुल आप लो फ्लेम पे रख के स्टर करें और इसे ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि capsicum का एक जो कच्चा टेस्ट होता है ना, क्रंची टेस्ट, वो उसमें आना चाहिए chicken chilli के टेस्ट में। तो यहाँ पे मैंने लो फ्लेम करके पकने दिया है और यहाँ पे भी कोई भी नमक नहीं ऐड किया है, सिंपल हम लोग इसे डाल के सौटे कर रहे हैं। और इस पॉइंट पे हम लोग ऐड कर देंगे जो सॉस का और कॉर्नफ्लावर का हमने मिक्सचर बना के रखा था वो। आपको प्याज, टमाटर और capsicum को ज़्यादा नहीं पकाना है, दो से तीन मिनट के लिए उसे स्टर करना है। और ये जो हमारा पेस्ट बनकर रेडी था ना सॉस का और कॉर्नफ्लावर का, वो डालना है। और हल्का सा चीनी यहाँ पे डालना है टेक्सचर मेंटेन करने के लिए। यहाँ पे थोड़ा सा गोल मिर्च मैंने डाल दिया है। इसे आप एक बार स्टर कर लेंगे और फ्लेम को आप मीडियम रखेंगे यहाँ पर इस पॉइंट पे फ्लेम मीडियम है और इसे आपको स्टर करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टिकी सा जो टेक्सचर है ना कॉर्नफ्लावर की वजह से वो अच्छे से आ चुका है। ऊपर आपको oil की तरह दिख रहा होगा और यहाँ पे जो फ्राई किए हुए chicken थे ना वो chicken को यहाँ पे हम लोग ऐड कर देंगे। बहुत ही सिंपल और इजी सा रेसिपी है। यहीं पे इसी पॉइंट पे मैंने chicken डालने से पहले नमक ऐड कर दिया था और आपको एक्स्ट्रा इसमें कुछ भी ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। chicken को दो तीन बार पकाया, ढक के मैंने पकने दिया और chicken हमारा बन के रेडी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं chicken का जो टेक्सचर है बहुत अच्छा आया है और मैंने थोड़ा सा ड्राई किया था, आप चाहें तो gravy वाला भी इसे रख सकते हैं। ये शॉर्टकट प्रोसेस में हमारा chicken chilli जो है वो बन के रेडी है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, विदाउट झंझट बहुत आसान तरीके से बनता है। तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching my videos.